हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें अदिती के सर और पीट में काफी ज़ादा दर्ध होता है और उसकी तबेद भी काफी खराब हो जाती है फिर उनाल और शोभा उसे होस्पिटल ले जाते है हालाग बहुत ही ज़्यादा सीरेस होने के कारण अदिती को आईसियो में एडमिट कर आया जाता है कुछ ही समय बाद टॉक्टर आते हैं और शोभा से बोलते है माजी आपकी बहु की तबेद काफी ज़्यादा खराब है बहुत ही ज़्यादा नमक खाने की वज़ा से उनके किड्नी में इंफेक्शन और पत्री भी हो गई है ब्लट प्रेशर भी नॉर्मल सी कहीं स्यादा है अगर अभी समय पर इलाज ना करवाया गया तो उनकी जान भी जा सकती है अधिती एक अच्छी कॉले स्टुडेंट थी और उसे खाना पकाना और खाना बहुत ही ज्यादा पसंद था वो जब भी कुछ नया खाती या पकाती थी फिर उपकवान की तस्वीर लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया करती थी जिससे उसकी प्रोफाइल पर लाखो लाइक्स और फॉलोर्स आते थे उसकी जिन्दगी काफी खुशाल चल रही थी फिर एक दिन उसे इंटेनेट से चाइनीज सॉल्ट के बारे में पता चला और फिर उसने कुछ चाइनीज सॉल्ट से पकवान बनाए और उसे खुब पसंद आए सोशल मीडिया पर पोस्ट करने की बाद उसे धीरव लाइक्स और कमेंट्स भी बिले जिसकी वज़ा से अब वो हर खाने में जरूरत से ज्यादा ही चाइनीज सॉल्ट का इस्पिमाल करने लगी ऐसे ही कुछ दिन बीटते गए और फिर कुछ समय बाद एक दिन अदिती की मा मन्जू बोली अदिती मैं चाहती हूँ कि तू भी अब शादी कर ले ताकि मैं भी अपनी जिम्मेदारियों से फ्री हो जाओं अरे मा इतनी भी क्या जल्दी है अभी तो मैं बस पच्चिस साल की होई हूँ पर लोगी शादी बेटी तुझे पता है अमारे जमाने में तो 16 साल की उम्मर में शादी हो जाती थी और तू तो 25 साल की होकर भी मना कर रही है मा वो आपका जमाना था आज का जमाना मॉर्डन हो गया है और आज के जमाने में कोई नहीं करता एक ती जल्दी शादी इसलिए जब मेरा मन होगा ना शादी करने का तो मैं आपको बता दू बेटी एक दफा देख तो ले इस फोटो को बहुत सुन्दर लड़का है अदिती फोटो देखती है और उसे कुनाल पसंद आता है और वो शादी के लिए मान जाती है कुछ दिनों में कुनाल के घरवाले अदिती को देखने आते हैं और अदिती चाइनिस सौल से उनके लिए नाश्ता बनाती है कुनाल की मा शोभा तो जम कर अदिती के खाने की तारीफ करती है वाह मन्जु जी, आपके बेटी कितना अच्छा खाना बनाती है, मुझे तो बहुत पसंद आया अरे शोबा जी, लाखों में एक है मेरी बेटी, हर तरे का खाना बना लेती है, और तो और कई सारे कुकिंग शो भी जीते हैं इसने ये तो बहुत अच्छी बात है, मेरा कुनाल भी खाने का बहुत ज्यादा शौकीन है, उसे बाहर नहीं जाना पड़ेगा नए नए पकवान खाने, हमें तो आपकी बेटी बहुत पसंद है, बस कुनाल और अधिती को अकेले में थोड़ा वक्त पिताने दीजिये न, दोनों एक दूसरे को जान लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, अधिती और कुनाल छट पर जाते हैं, और कई सारी बाते करते हैं, और फिर एक दूसरे को पसंद भी कर लेते हैं, सबकी रजामंदी से कुछ ही महीनों में उनकी शादी हो जाती है, शादी के कुछ दिनों अधिती खाना बनाने के लिए रसोई में जाती है, और उसे शोबा की कही गई तारीफे याद आती हैं, वाह मंजु जी, आपके बेटी कितना अच्छा खाना बनाती है, मुझे तो बहुत पसंद आया, ये सब सोचकर मंजु खुद से बोलती है, उस दिन पी खाना मैंने च हुलाल जी को काफी पसंद आया था, ऐसा सोचकर वो खाने में काफी सारा चाइनिस सौल डालती है, और कुछ दिर बाद, आधिती सब को खाना परोसने लगती है, और शोबा, खाना खाते ही उल्टी करने लगती है, और बोलती है, ओ बहु, ये तुने खाना बनाया या जहर अगर तेरा बनाने का मन नहीं था, तो पहले ही बता देती ना, मैं खुद बना लेती, नहीं मा जी, ऐसे कोई बात नहीं है, वो बस मैंने इस वाद के लिए कोज़ जादा ही चाइनिस सौल डाल दिया था, इससे जादा कुछ भी नहीं, बेटा, एक बड़ तो खुद ही च यह होता, तो खुद एक बार चकलो, यह सुनकर अधिती, कुनाल की प्लेट में से एक चमच खाना चक कर देखती है, और बोलती है, इतना टेस्टी तो है खाना, आप मेरे खाने की ऐसे बेज़ती नहीं कर सकते, आप लोगों को नहीं खाना तो मत खाईए, कोई बात नहीं, मैं अकेले ही खालोंगी, आप अपने लिए कुछ और बना लेजे, मैं तो यही खाऊँ, ऐसा कहकर अधिती, अपना बनाया हुआ खाना अकेले ही खाने लगती है, और शोभा अपना सर पटक लेती है, उसे कुनाल और खुद के लिए, मजबूरन रसोई में जाकर खाना बन आती है, जिसकी वज़ा से रोज-रोज कई सारा खाना बरबाद होता है, और फिर एक दिन अधिती के सर और पेट में काफी जादा दर्द होता है, और वो कुनाल से बोलती है, कुनाल जी, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, कुनाल जल्दी से भागा-भागा अधिती के पास और उसकी सर और हाथ को चू कर दे के बोलता है क्या हुआ अदिती तुम्हें तुम इतना क्यों चिला रही हो सब ठीक तो है ना कुछ भी ठीक नहीं है कुणाल जी मेरे सीर और पेट में बहुत जादा दर्द हो रहा है और मुझे चक्कर भी आ रही है कुछ नहीं होगा तुम में तुम आराम करो मैं मम्मी को बुलाता हूं ऐसा कहकर कुणाल फटाफट शोभा को बुलाता है और शोभा आकर कुणाल को फैमली डॉक्टर को बुलाने की कहती है कुणाल कई बार डॉक्टर गुपता को कॉल करता है मगर कॉल नहीं लगता जब तक शोभा अपनी बहु के लिए जूस लेकर आती है और अधिती से बोलती है बहु तो जब तक जूस पीकर आराम कर तब तक मैं किसी डॉक्टर को बुलाती हूँ ऐसा कहकर शोभा अपने आसपास भटकती है मगर उसे कोई डॉक्टर नहीं मिलता और इधर दूसरी तरफ अधिती की तब्यत काफी खराब हो जाती है फिर कुनाल और शोभा एम्बुलेंस में उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं जालत बहुत ही ज्यादा सीरेस होने के कारण आदिती को आईसियू में एड्मिट कराया जाता है कुछ ही समय बाद डॉक्टर आते हैं और शोभा से बोलते हैं माची आपकी बहु की तबियत काफी ज्यादा खराब है बहुत ही ज्यादा नमक खाने की वजह से उनके किड्नी में इंफेक्शन और पत्री भी हो गई है प्लट प्रेशर भी नॉर्मल सी कहीं स्यादा है अगर अभी समय पर इलाज ना करवाया गया तो उनकी जान भी जा स तकी है तब ही कुनाल डॉक्टर सी बोलता है अउसी के साथ कुनाल का साथ देते हुए शोभा बोलती है देखिया डॉक्टर साहब अब उसके जिन्दगी आपके ही हाथों में आपको उसे बचाना ही होगा ठीक है माजी आप काउंटर पर पैसे जमाख करवादीजिये मैं को बचाने की पूरी कोशिश करूंगा डॉक्टर की काफी कोशिशों के बाद अधिती बच जाती है डॉक्टर आइसी उसे निकल कर शोभा को कहते हैं देखिए माजी आपकी बहु अब खत्रे से पूरी तरह भार है उनको अराम की सक्त जरूरत है आपको उनका खास ख्याल र सब उसी की मर्जी है इस तरह आधिती को सीख मिलती है कि किसी भी चीज का ज्यादा उप्योग किस तरह हानिकारक हो सकता है और वो अपनी आदतों में सुधार करती है और अब वो बाकी लोगों को अपना उधारन देकर समझाती है कि चाइनिस सॉल्ट का ज्यादा इस्तिमा लंबे होते हैं वो शहर में अपनी माता रजनी और पिता राजेश के साथ रहती थी वैसे तो स्वाती हर काम में बहुत माहिर थी और सारा काम अच्छे से कर लेती थी पर जैसे ही लोग उससे बात करने के लिए उसके पास जाते हैं तो उसकी गंदी और बडबुदार पसीने की बद्बू से उससे धूर भाग जाते स्वाती कितना भी नहा ले पर उसकी बॉड़ि से गंधी पसीने की बद्बू जाती ही नहीं थी ऐसे ही एक दिन मा कोई मुझसे बात नहीं करता जो भी मेरे पास आता है वो मेरे पसीने की बद्बु सुनकर दूर चला जाता है मैं क्या करूं मा कोई बात नहीं स्वाती बेटर तुम सावन से नहा लो ना उससे भी कुछ फरक नहीं पड़ता मा एक बार लगाया द कुछ बिमारी थोड़ी है यह तो किसी के साथ भी हो जाता है तू चिंता मत कर बजार जाकर कोई पढ़िया साबुन ले आती है तब रास्ते में सूरज नाम का एक लड़का स्वाती को देखता है और वो स्वाती को देखकर उस की तरफ आर्षित हो जाता है और सूरज दीर दीरे उसका पीछा करने लगता है तभी स्वाती पीछे मुड़कर उसे देख लेती है और उससे कहती है क्या है क्यों कर रहे हो मेरा पीछा एक थपड़ लगा दूगी कान पर अभी वो वो मैं मैं आप से बात करना चाहता हूं क्यों तुम्हें मुझे क्या बात करनी है भला मुझे आप अच्छी लगती हूँ पर वाकी सब की तरह तुम भी भाग जाओगे नहीं मैं नहीं भागूँगा सच में? हाँ अच्छ ठीक है तो मैं चलती हूँ सुनो क्या मैं तुम्हारा नाम जान सकता हूँ मेरा नाम स्वाती है और तुम्हारा? माईसल्फ सूरज वाओ सूरज किता ब्यारा नाम है तुम्हारा स्वाती रुको क्या तुम मुझे कल मिल सकती हो? ओके ठीक है मैं आ जाओंगी सुरच की माता अरुणा और पिता दीपक स्वाती के घर अपने बेटे सुरच का रिष्टा ले कर आते हैं जी नमस्ते मैं आपकी बेटी के लिए अपने बेटे का रिष्टा ले कर आया हूँ हाँ दीपक जी हम जानते हैं रजनी जिरस्वाती को भाहर लाओ जी अभी बुलाती हूँ स्वाती खुश्पु वाले साबुन से नहा कर सुन्दर से तयार होकर सूरच के माता-पिता से मिलने आती है और हातों में चाय नाश्ता ले जाती है उस समय तो किसी को भी उसके पसीने की बद्भु के बारे में पता नहीं चलता पर समय बीचता जाता है और उन दोनों की के लिए अपनी सहेलियों को घर बुलाती है स्वाती रसोई में जब खाना बना रही होती है तो अरुना उसे जोर-जोर से चिला कर अपने पास बुलाती है बहु अरे बहु यहां आ जल्दी तुझे कुछ बताना है जी माजी कहिए यह बद्भु कहां से आ रही है ओ फो य अच्छ से नहा करा माजी नहाई हूँ पर क्या करूँ यह पसीने के बद्भु जाते ही नहीं अरे करम जली बे शरम अभी मेरी सहेलिया तेरी मुझ दिखाई करने आने वाली है और तु अरे वो तेरे बद्भु सूंकर यह बेहौस हो जाएंगी ए मारा राम जी करम फूट स्वाती दोबारा से नहाती है और क्रीम पाउजर लगा कर कैयार हो जाती है जिससे उसके पसीने की बद्भु थोड़ी कम हो जाती है और अरुना भी पूरे कमरे को रूम फ्रेशनर से महका देती है ताकि उसकी सहेलिया कुछ बोल ना सके और थोड़े ही समय बाद अरुना की सारी सहेलिया घर आ जाती है उसकी बभु को देखने के लिए स्वाती सभी को नमस्ते करती है और उनको चाय सर्व करती है तभी हाई हाई ये इतनी गंदी बदभु कहां से आ रही है अरे या सडांद तो आड़े किते ताव एस है है राम अरुना ये गटाय के बदभु तेरी बभ में से आ रही है छी इसने तो सारा का सारा मूड़ी खराब कर दिया कैसी बभ लाई है तू हाँ जी जी तू सही कहरी से कितनी गंदी बदभु आण लागरी से छोरी में तै रहे अरुना तन पूरी दुनिया में या छोरी मिली तेर छोरे ताई हैं मेरते तै या एक मिंट भी बरदास कोनी होती चलो चलो अड़े तै अरे अरे ऐसे कोई बात नहीं है तुम तुम उसे से स्वाती से कहती है देख ले आज तेरे और तेरे इस पसीने की बदभु की वज़ा से मुझे कितने बेस्ते जेलने पढ़ रहे हैं नास पीटे तब ही वहां सूरज आ जाता है मा आप क्यों इस बेचारी के पीछे पड़ी हो इसे सुना आ रही हो यह तो किसी के साथ भी हो सकता है ना कोई बड़ी बात नहीं है मैं जानता हूं सब इसके बारे में स्वाती ने मुझे पहले ही बता दिया था अरे स्वाती ने तो मुझे से कुछ नहीं चुपाया और मैं इसे बहुत प्यार करता हूं आप स्वाती के बारे में ऐसा ना कहीं तो बहतर ही होगा हे बगवान देखो क्या दुना गई है अरे बेटा तू तो अपने बीरी का गुलाम बन गया है अपनी मा को बोल गया जिसने तुझे पाला अपको सा इतना बड़ा किया बेटा है ये क्या बोल रही हो मा ऐसा कुछ नहीं है और अगर वो इस घर से जाएगी तो मैं भी इसके साथ जाऊँगा अपने बेटे की बात सुनने के बाद अरुणा को अपनी गलती का पच्चतावा होता है और वो स्वाती से माफी मांगती है पीटा मुझे माफ कर दे मैं तेरी तकलीफ नहीं समझ पाई और तुझे इतना बुरा भला कहा पर क्या कहूँ सास हो ना बेटा नहीं माजी आप ऐसा मत बोलिये प्लीज माफी मत मांगिये अगर मुझ में से पसीने की बदबु आती है तो इसमें भला आपका क्या ही दोश था बहू तो चिंता मत कर अपसे मैं तेरा साथ दूँगी और तु देखना मैं ऐसे घरेलू उपाई करके दूँगी ना कि तेरे ये पदबु छुमंतर हो जाएगी स्वाती अब अरुणा का करेलू नुसका अपना कर उसे हर दिन यूज करती है और धीरे धीरे उसकी पसीने की बदबु कुछ हद तक कम हो जाती है और कुछी समय बाद स्वाती के पसीने की पद्वू हमेशा के लिए खत्म हो जाती है अब स्वाती जब भी किसी से बात करने जाती तो कोई उससे दूर नहीं भागता अरुणा एक बार फिर से अपने बहू की मो दिखाई के लिए घर पे फंक्शन रखती है और अपनी सबी सहेलियों को बुलाती है उसकी सहेलिया स्वाती की बहुत कारीव करती है साथ ही उसे शगुन भी देती है और इस तरह स्वाती अपने पती और अपनी सास की साथ खुशी खुशी रहने लगती है दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा?